Hello, my name is Vishal and I hope आप सब बढ़िया होंगे। ये क्वेश्चन ssccgl के थर्ड मार्च 2020 का क्वेश्चन है, सेकेंड शिफ्ट में पूछा गया क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को हम लोग तीन तरीके से सॉल्व करेंगे। आइए क्वेश्चन को रीड करते हैं। क्वेश्चन में कह रहा है कि ए बी सी एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है और ए डी परपेंडिकुलर है बी सी पे, जो कि डी लाई करता है बी सी पे। ए डी की वैल्यू दी हुई है फोर रूट थ्री सेंटीमीटर और पूछा perimeter of triangle A B C का पेरीमीटर पूछ रहा है। तो इसको पहला तरीका तो जो सिंपल तरीका होता है फॉर्मूला बेस्ड होता है। इसमें क्या करना होता है कि इक्विलेटरल ट्रायंगल की हाइट निकालने का एक फॉर्मूला होता है, वो होता है height is equals to root three upon two into side. ये इक्विलेटरल ट्रायंगल के हाइट का फॉर्मूला होता है। हमें हाइट दी हुई है फोर रूट थ्री, तो हमें बस यहाँ पे four root three, four root three ये इक्वल कर देना है हमें root three upon two, root three upon two into side के साइड। यहाँ से हमें साइड निकल जाएगा, तो जब साइड निकल जाएगा तो हम उसका थ्री टाइम्स कर देंगे तो हमारा पेरीमीटर निकल के आ जाएगा। क्यों? क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल के या सम त्रिभा-, सम, समबाहु त्रिभुज के जो तीनों साइड होते हैं वो इक्वल होते हैं। तो यहाँ पे रूट थ्री से रूट थ्री कट हो जाएगा, तो साइड हमारी कितनी आ जाएगी, साइड हमारी आ जाएगी एट। साइड अगर हमारी एट आ गई तो पेरीमीटर कितना हो जाएगा, पेरीमीटर हमारा हो जाएगा थ्री टाइम्स ऑफ एट, जो कि कितना होता है ट्वेंटी फोर। ये था हमारा पहला तरीका इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का। बहुत सारे लोग को फॉर्मूला याद होता है तो वो इस पर रख के कर सकते हैं। और हम चलते हैं अब अपने सेकंड तरीके पे। सेकंड तरीका क्या होता है हमारा कि हम लोग हाँ एरिया को रिलेट कर देते हैं। एरिया को कैसे रिलेट करेंगे हम कि हमें अगर पता है यहाँ पे कि ऐसे हमने एक ट्रायंगल बना लिया, ट्रायंगल हमारा है ए बी, ए बी और सी, ए बी सी हमारा ट्रायंगल है। यहाँ से परपेंडिकुलर डालना है हमें डी, तो हमने डी परपेंडिकुलर डाल दी और ए डी की वैल्यू दी हुई है फोर रूट थ्री और हमें बेस निकालना है बी सी। तो हमें यहाँ पे क्या कर सकते हैं, हम एरिया को इक्वल कर सकते हैं। एरिया कैसे इक्वल होगी, हम लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं root three upon four into side square का। ये होता है इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया निकालने का formula, root three upon four, root three upon four into side square. Side square को हम यहाँ पे ए ले लेते हैं, लिखने में आसानी होगी थोड़ी सी। A is equals to one upon two, A is equals to one upon two into base. Base भी ए ही होगा, क्यों? क्योंकि साइड तीनों की इक्वल होती है। ए इंटू हाइट हमारी कितनी दी हुई है, फोर रूट फोर रूट थ्री, ये हमारी हाइट दी हुई है। अब हम रूट थ्री से रूट थ्री को कट कर देंगे और यहाँ पे ये टू टाइम्स में कट हो जाएगा और ए से ए कट हो जाएगा, तो हमें बचेगा सिर्फ ए के, यानी कि A is equals to eight आ गया हमारा, A is equals to eight आ गया। जब A is equals to eight आ गया तो यहाँ से हम लोग फिर पैरीमीटर निकाल सकते हैं ट्वेंटी फोर। अब चलते हैं हमारे लास्ट, लास्ट मेथड पे, या थर्ड मेथड, या हमारा लास्ट मेथड है। इसमें क्या होता है कि एक रेशियो होता है, जब ट्रायंगल के तीनों साइड दिए हुए हों डिग्रीज में, अगर थर्टी डिग्री, सिक्सटी डिग्री और नाइन्टी डिग्री होता है तो इसका रेशियो होता है वन, थर्टी डिग्री के सामने जो होगा वो वन होगा, सिक्सटी डिग्री के सामने जो होगा वो रूट थ्री होगा, नाइन्टी डिग्री के सामने जो होगा वो टू होगा। आइए ट्रायंगल बना लेते हैं हम लोग। एक ट्रायंगल बनाया हमने ए बी, ये हमारा ट्रायंगल ए बी और सी है। जब हमने परपेंडिकुलर डाला ए डी, तो पता होगा आपको कि इक्विलेटरल ट्रायंगल के तीनों साइड जो होते हैं वो सिक्सटी सिक्सटी डिग्री के होते हैं, इक्विलेटरल होते हैं। जब वन एट्टी को थ्री से आप डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा सिक्सटी सिक्सटी, और साथ ही साथ ये दोनों सिक्सटी सिक्सटी डिग्री के हो गए, और साथ ही साथ इक्विलेटरल ट्रायंगल में जो परपेंडिकुलर होता है वो एंगल बाइसेक्टर भी होता है, यानी कि हमारे ये एंगल जो है सिक्सटी सिक्सटी वो थर्टी और थर्टी में डिवाइड हो जाएंगे, थर्टी डिग्री और थर्टी डिग्री में डिवाइड हो जाएंगे, और परपेंडिकुलर आपको पता होगा ये नाइन्टी डिग्री का होता है। अब हमें क्या दिया हुआ है, सिक्सटी के सामने की साइड दी हुई है, कितना है ये फोर रूट थ्री, तो हमें पता है कि सिक्सटी के सामने रूट थ्री होगा तो थर्टी के सामने कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। और इक्विलेटरल ट्रायंगल में अभी बताएं कि ये सामने वाले साइड को इक्वल बाइसेक्ट भी करता है, तो ये फोर है तो ये फोर हो गया, यानी कि बी सी कितना हो गया, एट सेंटीमीटर हो गया। जब बी सी एट सेंटीमीटर हो गया तो इसका पेरीमीटर कितना हो जाएगा, थ्री टाइम्स ऑफ बी सी, यानी कि twenty four centimetre, three times of B C यानी कि ट्वेंटी फोर। आई होप आप इस, आपको समझ में आया होगा। Thank you. Twenty four centimetre.